Welcome all of you to the class. Last class में हमने टाइपिंग ट्यूटर के बारे में डिस्कस किया था, rapid typing software के इंटरफेस के बारे में हमने डिस्कस किया था और उसी के कंटिन्यूएशन में हम चलेंगे। मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था कि किस तरीके से इंटरफेस आपका काम करता है, कौन सा ऑप्शन क्या होता है, किस ऑप्शन का क्या मतलब होता है। तो उसी के कंटिन्यूएशन में हम देखते हैं कि लास्ट टाइम देखो, अगर आपको याद हो तो मैंने दिखाया था आपको कि जो मैंने टाइप किया था उसमें कुछ मिस्टेक्स भी हुई थी, ठीक है, और कुछ वाइट येलो कलर के आ रहे थे आपके कैरेक्टर्स, कुछ ग्रीन कलर के आ रहे थे। आप एक बार वीडियो वो दोबारा देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं कहाँ, जब हम रिजल्ट एनालिसिस कर रहे थे अपना, तो उस पे विंडो पे जो कैरेक्टर्स आ रहे थे मैं उसकी बात कर रही हूँ। तो अब उन कलर्स का क्या मतलब होता है, अब उन कलर्स का मतलब यहाँ पर दिया हुआ है। देखो, कुछ कैरेक्टर्स वहां पर आ रहे थे आपके ग्रीन, ठीक है, ग्रीन कलर्स के जो कैरेक्टर आते हैं उनका मतलब होता है कि राइट इनपुट आपने दिया है, कि मतलब जो टाइप करना था आपने वही टाइप किया है। उसके बाद कुछ कैरेक्टर्स आ रहे थे येलो, येलो का मतलब कि आपने इनपुट तो राइट दिया है बट एक्सेप्टेबल टाइम जितना आपको उस पर्टिकुलर कैरेक्टर को प्रेस करने के लिए दिया गया था आपने उससे टाइम लिमिट क्रॉस कर दिया, आपने टाइम ज्यादा ले लिया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका रेड। रेड का मतलब क्या है, letter denoting wrong input within the acceptable time frame. Time तो आपने उतना ही लिया जितना लेना चाहिए था, बट आपने F की जगह G press कर दिया, D की जगह J press कर दिया, तो गलत कैरेक्टर को आपने प्रेस किया है, तो वो जो कैरेक्टर होगा वो आपका रेड दिखाई देगा। और उसके बाद लास्ट है आपका ऑरेंज। ऑरेंज के केस में होता है कि आपका it indicates the wrong input that also exceed the acceptable time frame, कि एक तो आपने गलत कैरेक्टर प्रेस किया और दूसरा टाइम फ्रेम भी आपने ज्यादा ले लिया, मतलब जितना टाइम आपको लेना चाहिए था उससे टाइम आपने ज्यादा लिया है। ये देखिए, ये हमारा यहाँ पर दिखाई देता है। अभी मेरे यहाँ पर सारे ग्रीन और रेड ही दिख रहे हैं, that means कि ग्रीन का क्या मतलब था कि हमने करेक्ट इनपुट दिया है और टाइम फ्रेम के अंदर दिया है, और रेड किसको इंडिकेट कर रहा था कि रेड है कि मैंने गलत कैरेक्टर प्रेस कर दिया, ठीक है, बट टाइम मेरा सही था, टाइमिंग मेरे सही थे कि सही टाइम पे मेरे को करना चाहिए था, बट कैरेक्टर मेरे से गलत प्रेस हो गया। यहाँ पर अगर कोई येलो और ऑरेंज होता तो उसका मतलब अलग होता, जो कि मैंने अभी आपको पीछे समझाए हैं, ठीक है। तो ये होते हैं आपके कैरेक्टर्स के जो कलर्स आपके आते हैं एरर विंडो के अंदर वहां पर। अब हम बात करते हैं एरर विंडो की। एरर विंडो बेसिकली कौन सा एरिया होता है? एरर विंडो यही एरिया होता है जो मैंने अभी आपको दिखाया था, जहां से आपको पता चलता है कि आपने कौन से कैरेक्टर्स पे आ, क्या गलती की है। ये देखिए, जब हम गए थे ना यहाँ पर, जैसे ही आपकी टाइपिंग खत्म होती है तो आपका कुछ इस टाइप का एनालिसिस वाला विंडो खुलकर आ जाता है। तो यहाँ आपका आता है एरर ओवरव्यू, ठीक है, यहाँ से हमें पता चलता है। यहाँ आते हैं आपके डिटेल स्टैटिस्टिक। डिटेल स्टैटिस्टिक के अंदर देखो कैरेक्टर बाय कैरेक्टर आपको पता चल रहा है कि आपने क्या मिस्टेक्स यहाँ पर की हैं। यहाँ से आप देख सकते हो, जैसे के और एफ ये आपके रेड दिख रहे हैं, बाकी सारे जे दिख, मतलब ग्रीन दिख रहे हैं। ऐसी ये इस वाली साइड पर आपके सारे ग्रीन दिख रहे हैं। That means कि जो रेड आपका कब दिखता है कि जब आपका या तो इनपुट रॉन्ग हो, ठीक है, उस केस के अंदर दिखता है, या आप टाइम लिमिट एक्सीड कर देते हो। तो इसका रिजल्ट मतलब डिटेल स्टेटिस्टिक है ये आपका। उसके बाद नेक्स्ट है आपके अंदर आपके इसमें जो टॉपिक दिए हुए हैं वो है आपके एनालिसिस करना स्टेटिस्टिक का। ये मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि कैसे हम एनालिसिस करते हैं। देखिए जैसे आपकी बुक के अंदर ये पूरा का पूरा डायग्राम दिया हुआ है, ये बेसिकली थोड़ा थोड़ा आपका चेंज होता रहता है, तो ये अपडेटेड सॉफ्टवेयर जो अभी वाला हम कर रहे हैं वो अपडेटेड सॉफ्टवेयर है। ये देखिए यहाँ पे ऑरेंज भी आपको दिख रहा है, या येलो भी दिख रहा है आपको, ठीक है। ऑरेंज का क्या मतलब था कि जब आपका इनपुट भी गलत और आपका टाइम फ्रेम भी एक्सीड हो रहा है, ठीक है, तो उस केस के अंदर आपके ये कैरेक्टर बाय कैरेक्टर दिए रहते हैं। और एक्यूरेसी स्पीड कितनी है ये सारी डिपेंड करेंगी आपके चैप्टर लेसन के ऊपर कि हर बारी आप लेसन के ऊपर आप कैसा परफॉर्म कर रहे हो, ठीक है। तो बेसिकली हम अगर इस पे वापस जाते हैं, अगर हम अपने सेम चैप्टर के ऊपर अगर हम जाएं, सेम लेसन के ऊपर, ये देखिए ये यहाँ से आपके आते हैं स्टैटिस्टिक पे जब आप क्लिक करोगे तो ये रहा, ये दिख रहा है आपको यहाँ पर पूरा का पूरा आपके लास्ट लेसन जो भी आपने परफॉर्म किया था वो पूरा का पूरा लेसन का पूरा आपको डिटेल यहाँ पर दिखाई देगा, कैरेक्टर बाय कैरेक्टर, सारा स्टैटिस्टिक है, सारा एनालिसिस है, आपको कहाँ पर किस चीज़ का क्या मिस्टेक की है आपने, कहाँ पर आप इंप्रूव कर सकते हो। तो ये जो लास्ट लेसन हमने किया था वहाँ पर एक्यूरेसी कितनी दिखा रहा है आपकी, 93% एक्यूरेसी दिखा रहा है और स्पीड दिखा रहा है 45 वर्ड्स पर मिनट, WPM लिखा है, वर्ड पर, पर मिनट। स्पीड जो होती है वो दो तरीके से कैलकुलेट होती है, एक होती है आपकी वर्ड पर, पर मिनट और एक होती है आपके की स्ट्रोक पर मिनट। की स्ट्रोक मतलब कितने स्पीड से आप जो है की का जो स्ट्रोक है वो ले रहे हो, एक उसके अकॉर्डिंग, और एक कितने वर्ड्स आप एक मिनट के अंदर टाइप कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर स्पीड जो है कैलकुलेट की जाती है। यही वाले सारे आपके यहाँ पर दिए हुए हैं। ओवरऑल रेटिंग क्या है आपकी, एक्सीलेंट आई है, स्पीड आपकी 45 है और एक्यूरेसी आपकी 93% आपने मेंटेन की है। तो यहाँ से हम अपना पूरा का पूरा जो डिटेल एनालिसिस है हमारे चैप्टर का वो हम यहाँ से देख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद <clears throat> आते हैं हम अपने बुक के ऊपर। बुक में देखिए यही वाला सारा विंडो है जो मैं अभी मैंने आपको बताया था, पूरा स्टेटिस्टिक का यही समझाया हुआ है, ठीक है। ये आपका एरर व्यू, एरर ओवरव्यू था, यहाँ पर भी देखिए रेड और ग्रीन में दिख रहे हैं, वही है जो मैंने अभी आपको प्रैक्टिकल के थ्रू मैंने बताए हैं आपको।
तो एक बारी जब आप पीडीएफ में ऑलरेडी आप लोगों को शेयर कर चुकी हूँ, तो जब आप पढ़ते हैं, आप इन वीडियोस को देखते हैं, वीडियोस देखने के बाद एक बारी आप बुक को भी ओपन करके देखिए कि आपने आज वीडियो में क्या पढ़ा और बुक में क्या किस तरीके से दिया गया है। तो एक बारी जब तक आप दोबारा नहीं पढ़ोगे, जो दो तीन बार वीडियोस को नहीं देखोगे, तो चीज़ें इतनी ईजिली आपको नहीं समझ में आएंगी। और बाकी इसके साथ साथ मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक भी दिया है टाइपिंग सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने का, तो आप उसको डाउनलोड कीजिए और इस टाइपिंग सॉफ्टवेयर की आप प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि प्रैक्टिस करेंगे तभी आपको अच्छे से ये जो है समझ में आने वाला है, अदरवाइज आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। ये देखिए, ये सारी चीज़ें हमने लास्ट क्लास में डिस्कस की थी कि किस तरीके से आपका ये चलता है, आपका टेक्स्ट पेन चलता है, यहाँ से आप लेसन्स वगैरह चेंज कर सकते हो। ये मैंने आपको बताया था लास्ट टाइम सारा का सारा कि कैसे आप लेसन्स को चेंज करते हो। बिगनर हो तो बिगनर के अंदर आपके बेसिक लेसन्स, फिर लेसन वन टू थ्री फोर सारे के सारे आपके आते हैं, ठीक है। ये देखिए मैंने आपको बताया था कि कहाँ से हम ये सारी चीज़ों को करते हैं। ये देखो, ये आपका टाइपिंग का सॉफ्टवेयर है। आप अपने लेसन पे गए, यहाँ से इंट्रोडक्शन होता है, इंट्रोडक्शन पे आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे आपका level. First of all introductory level ही है हमारा। बेसिक सीख रहे हैं हम तो बेसिक वाले का लेसन वन, अगर हम शिफ्ट कीज के साथ सीख रहे हैं तो उनका लेसन वन, अगर हम न्यूमेरिक कीज सीख रहे हैं, डिजिट की सीख रहे हैं तो उनका, न्यूमेरिक पैड सीख रहे हैं तो ये उनके लेसन हैं। तो अभी फिलहाल हम बेसिक सीख रहे हैं, लेसन वन हम कर चुके हैं, तो लेसन टू के ऊपर हम जाएंगे। यहाँ से भी हम अपना लेसन चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पर आता है आपका टाइम ड्यूरेशन कि कितना टाइम के अंदर आपको ये पर्टिकुलर जो लेसन है वो आपको ख़त्म करना है। यहाँ से आप अपने स्टेटिस्टिक देख सकते हो और यहाँ से हम वापस अपने लेसन के ऊपर चले जाते हैं। और उसके बाद ये वाला मेन्यू मैंने आपको बताया था कि यहाँ से आप बाकी के कंट्रोल्स आप कर सकते हो कि बैकग्राउंड वगैरह आपने चेंज करनी है, टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, यहाँ से जो भी आपको करना है। जैसे अभी तो बाय डिफॉल्ट ब्लैक आ रहा है, तो आपको जिस कलर का करना है आप वहाँ से ये सिलेक्ट कर सकते हो, बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। तो ये तो बात की बातें हैं, पहले आपको टाइपिंग सॉफ्टवेयर का इंटरफेस वगैरह पता होना चाहिए, उसके बाद हम इन चीज़ों पे आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं कि टाइपिंग के अंदर स्पीड कैसे कैलकुलेट की जाती है। टाइपिंग में स्पीड कैलकुलेट करने के लिए अभी मैंने आपको बताया था कि दो तरीके होते हैं कि एक तो आपकी वर्ड केपीएम होती है और डब्ल्यूपीएम होती है। अब ग्रॉस स्पीड और नेट स्पीड हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? ग्रॉस स्पीड होती है आपकी नॉर्मली कि जितने कैरेक्टर्स आपने, मतलब जितना आपने टाइप किया और कितना टाइम लिया, उसको आप डिवाइड कर देते हो तो आपकी ग्रॉस स्पीड आ जाती है, ठीक है, जिसे हम ग्रॉस स्पीड बोलते हैं। और नेट स्पीड कब आती है, देखिए यहाँ पर लिखा है ना ग्रॉस स्पीड कि words without error plus word with error, मतलब टोटल टाइपिंग आपने कितनी ली और टोटल आपने कितना टाइम लिया है मिनट्स में, उन दोनों को आप डिवाइड करते हो तो आपकी ग्रॉस स्पीड निकल कर आती है। नेट स्पीड हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? नेट स्पीड आती है आपकी जो ग्रॉस स्पीड है उसमें से आप जितनी एरर्स हुई हैं उसको आप डिवाइड करते हो जितना आपने टाइम लिया था, वो आपकी नेट स्पीड कैलकुलेट होकर आती है। फॉर एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर नीचे एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है।
उस एग्जाम्पल की सहायता से हम समझने की कोशिश करते हैं इसको। ये देखिए, एक स्टूडेंट है जिसने, कहाँ गया, एक सेकेंड मैं निकालती हूँ उसको। यस, ये रहा, देखिए, a student type 240 characters per 2 minutes with error in 20 characters. ठीक है, दो मिनट में उसने 240 कैरेक्टर्स किए हैं और 20 कैरेक्टर्स की उसने एरर की है। तो अब इसकी सिंपल स्पीड कैसे निकालेंगे, 240 को हम 2 मिनट से डिवाइड कर देंगे तो वो आ जाएगी हमारी 120, 120 कैरेक्टर पर मिनट उसने टाइप किए हैं। बट नेट स्पीड हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, नेट स्पीड हम कैलकुलेट करेंगे कि ये जो हमारी ग्रॉस स्पीड निकल कर आई थी इसमें से माइनस 20 कैरेक्टर्स प्लस उसने वो सॉरी डिवाइड करेंगे उसको हम उसने जितना टोटल टाइम लिया है उससे। ठीक है, वो जो हमारी निकल कर आएगी वो आएगी हमारी नेट स्पीड। नेट स्पीड यानी कि एक्चुअली उसने कितना एक्यूरेसी से टाइपिंग का काम किया है, वो निकल कर आया है हमारा हंड्रेड कैरेक्टर्स पर मिनट। ठीक है, तो इस तरीके से जो है हम अपनी स्पीड कैलकुलेट करते हैं। ऑन एन एवरेज जब भी आप स्टार्ट करते हो तो 50 टू 80 के बीच में स्पीड बनाना मतलब इजी, मतलब अच्छे से आप बना पाते हो, एक एवरेज स्पीड कहलाती है। बट कुछ कुछ लोग होते हैं जिनकी स्पीड बहुत अच्छी होती है जो कि 120 कैरेक्टर्स पर मिनट भी जो है टाइप कर लेते हैं। ठीक है, तो ये डिपेंड करता है कि कितना हार्डवर्क आप कर रहे हो, कितनी मेहनत आप कर रहे हो, कितने अच्छे तरीके से आप जो है इसको सीख रहे हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं टाइपिंग एक्यूरेसी की। Typing accuracy is defined as the percentage of correct entries out of the total entry type. Typing accuracy हम कैसे देखते हैं कि टोटल हमने कितना काम किया है उसमें से करेक्ट हमारा कितना है। ठीक है, इससे हम एक्यूरेसी कैलकुलेट करते हैं। तो ये एक्यूरेसी कैलकुलेट करने के कुछ फॉर्मूले यहाँ पर दिए हुए हैं। वैसे ऑटोमेटिकली आपको ये सारा का सारा काम है जो टाइपिंग ट्यूटर के अंदर जो भी आप सॉफ्टवेयर यूज करते हो उसके अंदर आपको पूरा का पूरा काम करा कराया मिलता है। You don't have to do it manually, आपको मैनुअली कुछ भी यहाँ पर करने की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, तो गुड टाइपिंग स्पीड बेसिकली क्या होती है, an average profession typist type usually in the speed of 50 to 80 words per minute. यही मैंने आपको बताया था कि एवरेज जो स्पीड होती है 50 टू 80 के बीच में होती है, बट आप अच्छी स्पीड एक्वायर कर सकते हो 95 वर्ड्स पर मिनट से लेके 120 वर्ड्स पर मिनट तक के लिए आपकी जो स्पीड होती है वो बिल्कुल बहुत बढ़िया जो टाइपिस्ट होंगे जिन्होंने बहुत बहुत साल प्रैक्टिस की होती है वो इतनी स्पीड को एक्वायर कर लेते हैं। अब तक की जो सबसे ज्यादा फास्ट टाइपिंग की जो स्पीड रही है वो आपकी 216 वर्ड्स पर मिनट की रही है, which was achieved by Stella Pajunas in 1946। 1946 में स्टेला जो थी उन्होंने इस स्पीड को जो है वो अटेन किया था।
तो ये अभी तक का उनका रिकॉर्ड रहा है कि 216 वर्ड पर मिनट की स्पीड है। तो बाकी इस चैप्टर के अंदर बहुत ज़्यादा कुछ था नहीं, इसका प्रैक्टिकल पार्ट ज़्यादा है। डिटेल थ्योरेटिकली सारे डिटेल्स मैं आपको समझा चुकी हूँ। सॉफ्टवेयर पे आपको कैसे काम करना है ये भी मैं समझा चुकी हूँ। लिंक ऑलरेडी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, वीडियो के अंदर मैं शेयर कर चुकी हूँ, जहाँ से जाके आप टाइपिंग का जो वीडियो, टाइपिंग का जो सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड कर सकते हो। और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर जो है वो ख़त्म होता है। उसके बाद ये देखिए कुछ एक्सरसाइजेस दिए हुए हैं, इन एक्सरसाइजेस को आप परफॉर्म करने की कोशिश कीजिए, सॉल्व कीजिए। अगर कहीं पर आपको कुछ एरर, सॉरी, कहीं पर आपको कुछ डिफिकल्टी आती है, कुछ पूछना है तो आप लोग पूछ सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। और इसी के साथ आपका ये चैप्टर ख़त्म हो गया है। तो नेक्स्ट सेशन में हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट चैप्टर को। तब तक आप इस चैप्टर की पूरे अच्छे से तैयारी कीजिए, दो तीन बार दोनों वीडियोस टाइपिंग वाले दोनों तीनों वीडियोस देखिए, क्या क्या प्रैक्टिसेस मैंने आपको सजेस्ट किए हैं कि कैसे आपको सेटअप करना है, कौन सा सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, होम रो पे कैसे आपको अपना हाथ सेट करना है, और टाइपिंग के अंदर आपके जो लेसन्स आ रहे हैं उनकी आप डे बाय डे प्रैक्टिस कीजिए। आप 20-25 डेज के अंदर ही आप चेंज देखेंगे, आपको कीबोर्ड के ऊपर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी स्पीड जो है वो बनती रहेगी। ठीक है, तो जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना एक्यूरेटली आप अपनी स्पीड को मेंटेन कर पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए stay home, stay safe and have a nice day. Bye.